Hello everyone, a very good evening to all of you. A rise of intellectual property originated from the rise of bread. ये मैंने इसलिए कहा कि 600 बीसी में, जी हाँ, मतलब 600 बीसी में जो है पहली बार एक बेकर ने जो है, इटालियन बेकर ने जो है एक नए मेथड से ब्रेड बनाई। तो किंग ने उसको बोला कि भाई तुम जो है तुम ही अब एक साल तक ब्रेड बनाओगे, इस मेथड से कोई और नहीं बनाएगा। That was the first case of recognising intellectual property. क्या होती है intellectual property? Intellectual property basically जो है इसमें क्या क्या आता है, copyright आता है, ट्रेडमार्क्स आते हैं, जीआई इंडिकेशंस आते हैं, ठीक है, पेटेंट्स आते हैं। न्यूज़पेपर में भी आप सुनते रहते हैं कोई copyright का इशू आ गया है, ठीक है, ट्रेडमार्क जो है वो किसी ने लिया है, gi tag किसी को अलॉट किया गया है, जैसे कांजीवरम सिल्क को दिया गया है, तिरुपति के लड्डू को दिया गया है, ठीक है। और पेटेंट्स, इस बीमारी की दवा बनाने के लिए इस कंपनी को जो है इस दवा का Patent मिला है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। फिर अगले सेशन में हम लोग ये भी देखेंगे कि क्या-क्या इश्यूज़ क्रिएट होते हैं ऐसे Patent से और जो जनरल पब्लिक है उसको कितना नुकसान होता है। आगे बढ़ते हैं सिंप्लीफाइड के सेक्शन में और intellectual growth should commence at the birth and ceases only at the death. तो ये आइंस्टीन का कोट है। तो भाई पढ़ते रहिए, ज्ञानवर्धन करते रहिए। आगे बढ़ते हैं। पूरी ह्यूमैनिटी की जो प्रोग्रेस है वो डिपेंड करती है इनोवेशन पे। जैसे जैसे साइंटिफिक इनोवेशन होते गए, ह्यूमंस और डेवलप होते चले गए। अब इसीलिए हमें जो है उन इनोवेटिव माइंड्स, उन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ को प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति अगर कुछ नया अगर बनाएगा, ठीक है, उसने कुछ नया बनाया और मान लीजिए उसको हमने लीगली प्रोटेक्ट नहीं किया, तो कोई भी एक बड़ा कैपिटलिस्ट आएगा, उसके उस आइडिया को, उसके उस थॉट को चुराएगा और जो है मार्केट में अपनी प्रेजेंस बना लेगा। अगर वो लीगली प्रोटेक्टेड है तो फिर वो इस कैपिटलिस्ट को, इस सेठ को सू करेगा और तुरंत जो है अपने राइट्स को वापस एक्वायर करेगा। तो इसीलिए हम कहते हैं कि जहाँ पर IPR लॉज होते हैं वहाँ पे इनोवेशन इनकरेज होता है, पॉइंट नंबर वन, ठीक है। और the promotion and protection of intellectual property spurs economic growth, और फिर इकोनॉमिक ग्रोथ भी होती है, uh, क्योंकि नई जॉब्स, नई इंडस्ट्रीज़ और मतलब क्वालिटी ऑफ लाइफ, ये सब जो है इंक्रीज होती है, पॉइंट नंबर टू। और पॉइंट नंबर थ्री कि जो क्रिएटर है उसका राइट, उसका अधिकार सेफ गार्डेड होता है अगर वहाँ पर IPR के लॉस होते हैं, ठीक है। अब इससे क्या है कि भले ही टाइम लिमिट, टाइम लिमिटेड हो, इसमें क्या होता है ना कि लगातार नहीं होता है, आपको जीवन पर्यंत नहीं होता है कि आप जो है जीवन पर्यंत आपके पास Patent है। कुछ चीज़ों में ये टाइम लिमिटेड राइट्स होते हैं, ठीक है। बाकी इनकी जो डिटेल्स हैं वो हम लोग आगे अभी देखेंगे।
देखिए, हिस्ट्री अगर आपको जाननी है intellectual property rights की तो सबसे पहले 1883 का पेरिस कन्वेंशन और 1886 का बर्न कन्वेंशन और फिर डब्ल्यूटीओ का trade related aspects of intellectual property rights, ये उरुग्वे राउंड से जो है कंक्लूड हुआ था, क्योंकि अब इंटरनेशनली भी इस चीज़ को रिकॉग्नाइज़ करना ज़रूरी था, तभी एफडीआई जैसी चीज़ें जो है वो पॉसिबल हो पाती हैं। कोई कंपनी जिसको एक कंट्री में Patent मिला हुआ है और दूसरी कंट्री में अगर IPR लॉज नहीं है तो वो वहाँ जाके इन्वेस्ट नहीं करेगी, क्योंकि जैसे ही वो वहाँ पे अपना फॉर्मूला लेके जाएगी तो वहाँ की जो लोकल कंपनियाँ हैं फटाफट फटाफट जेनेरिक चीज़ें बनाने लगेंगी, जिससे कि उस कंपनी को लॉस हो जाएगा। तो इसलिए जो है IPR लॉज जो हैं वो डायरेक्टली इम्पैक्ट करते हैं एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। बाकी जो मैंने आपको एक स्टोरी सुनाई थी 600 बीसी वाली, ठीक है, ये सारी चीज़ें इंटरेस्ट बनाने के लिए होती हैं बेसिकली। कभी upsc या एग्जाम्स वगैरह में ये सब चीज़ें नहीं पूछी जाती, ठीक है, कि ये सबसे पहले ब्रेड बनाने वाले ने IPR बनाया था, क्या बनाया था, ठीक है। तो ये सब भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कभी-कभी मान लीजिए एक बार जानना ज़रूरी है। 1883 का पेरिस, 86 का बर्न और फिर डब्ल्यूटीओ का ट्रिप्स। बाकी और डिटेल में हम लोग अभी आगे देखेंगे। अब देखिए IPR basically creation of mind है, जैसे कि इन्वेंशंस है, कोई लिटरेरी वर्क है, आर्टिस्टिक वर्क है, कोई पेंटिंग है, डिज़ाइन है, सिंबल, नेम्स, इमेजेस, कुछ भी जो कॉमर्शियली वो उसको यूज़ करता हो, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आर्टिकल 27 जो universal declaration of human rights है उसमें इसको स्थान मिला हुआ है, यानी कि उसने इसको रिकॉग्नाइज किया है एज ए ह्यूमन राइट, ठीक है। आ, बाकी यही आ, सारी चीज़ें हैं कि ये लॉ जो है लोगों को इनकरेज करता है कि वो फाइनेंशियल बेनिफिट कैसे अर्न कर सकते हैं और उन्होंने जो क्रिएट किया है वो प्रोटेक्टेड है, वो उनका है, यही सारी बातें हैं, ठीक है। सो नंबर वन पे आता है copyright. It is a legal term to protect the literary और आर्टिस्टिक वर्क्स, ठीक है, यानी कि जिसमें बुक्स है, कोई म्यूजिक है, पेंटिंग है, स्कल्पचर है, फिल्म्स हैं, ये सारे के सारे copyright के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। कोई टेक्निकल ड्राइंग है, जो भी है, मतलब इस तरीके लिटरेरी और आर्टिस्टिक वर्क, उसके लिए टर्म यूज होता है copyright. सो नंबर दो पे आता है Patent. Patent बेसिकली किसी भी इन्वेंशन को, आविष्कार को एक्सक्लूसिवली प्रोटेक्ट करने के लिए, लीगली प्रोटेक्ट करने के लिए जो है Patent दिया जाता है। जिसमें जिसको दिया जाता है, जिसने आविष्कार किया होता है, उसको Patent ओनर कहते हैं, ठीक है। और ये Patent ओनर जो है यही सर्वे सर्वा होता है, यही डिसाइड करता है कि वो जो आविष्कार इसने किया है, जो इन्वेंशन किया है, कौन कितना उसको किस तरीके से यूज़ कर सकता है, कितना उसको प्रोड्यूस कर सकता है, और कोई अगर उसे कॉमर्शियली अगर उसे प्रोड्यूस कर रहा है तो उससे कितना रेवेन्यू आएगा, उस रेवेन्यू का कितना पार्ट जो है Patent ओनर ओनर रखेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आती हैं Patent में। डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए कई बार समस्या बन जाती है। अगले सेशन में हम लोग ग्लाइवेक वाला केस और नो नोवार्टिस वाला केस हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसमें कैंसर का जो पूरा डोज है जो पाँच लाख का पड़ता है, तो लोकल कोई दवा कंपनियां वो बना नहीं सकती थी Patent की वजह से, और गरीब आदमी इसको ले नहीं सकता था। तो ये सारी समस्या है जिससे डील करने के लिए फिर बीच में हमारा जो है सेक्शन थ्री डी वगैरह ये सब आता है बीच में, तो इन सबको हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है।
तब तक आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट आता है ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क बेसिकली एक प्रकार का साइन है जो किसी एक एंटरप्राइज को दिया जाता है कि ठीक है तुम अपने सामान पे ये ट्रेडमार्क लगाओ, ये एंटरप्राइज अपने एक सामान पे एक ट्रेडमार्क लगाए। तो जैसे मान लो एक ए है और एक बी है, ठीक है, सेम चावल की बोरी, इस पर अलग ट्रेडमार्क होगा, इस पर अलग ट्रेडमार्क होगा, तो ये होता है ट्रेडमार्क, ठीक है। Trademark is a sign capable of distinguishing the goods और services of one enterprise from those of other, ठीक है। नेक्स्ट है ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस, ठीक है, यानी कि gi tag, ठीक है। ये क्या है? ये ज्योग्राफिकल एक्सक्लूसिव चीज़ें जो हैं, मतलब ज्योग्राफी के हिसाब से जो होती है, मतलब वैसे और कहीं इतनी अच्छी हो ही नहीं सकती, उनको बचाने के लिए ये टैग लगाया जाता है, ठीक है, ताकि आपको ये पता लगे कि ये एक्सक्लूसिव वहीं की है, ठीक है। जैसे आप ये देखिए, चाहे आगरे का पेठा जैसा बनेगा वैसा कहीं और तो बन नहीं सकता, ठीक है। तो आगरे का पेठा हो, चाहे मथुरा मथुरा का पेड़ा हो, चाहे आपका कांजीवरम की साड़ियाँ हों, ठीक है। और वैसे भी अगर आप देखिए जो असम की जो टी होगी, ठीक है, और जो नीलगिरी की जो चाय होगी, अंतर तो होगा उसमें, या जो वायनाड की जो चाय होगी उसमें अंतर तो होगा। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखिए ध्यान में रखते हुए जो है बनारस की साड़ियाँ, ठीक है, तो अब बनारस की साड़ी है, कांजीवरम की जो साड़ी है, तो इन सब पे जो है ना gi tag लग जाता है। तो बेसिकली क्या ज्योग्राफिकली जो एक्सक्लूसिव है, ठीक है, कश्मीर की जो पश्मीना शॉल है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। Geographical origin possess qualities, reputation, characteristics that are essentially attributable to that place of origin, ठीक है, इसको बोलते हैं gi tag. अब लास्ट में ये और हो गया, जान लीजिए बस केवल एक तो इंडस्ट्रियल डिज़ाइन है और एक ट्रेड सीक्रेट्स है, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी नाम पता होना चाहिए। अगर ऑप्शंस में अगर आ जाए ना ए बी सी डी में, तो आप कम से कम उसको इंक्लूड ना करें, इसलिए मैंने ये डाल दिए थे, जिसमें इंडस्ट्रियल डिज़ाइन में जो भी आपकी सर्फेसेज और two dimensional features, patterns, line, colour हैं, वो सबके सब इसमें प्रोटेक्ट हो जाते हैं। ट्रेड सीक्रेट में जो है, trade secrets are IP rights हैं ये भी, ठीक है, इतनी सी बात हो गई। So in India the intellectual property rights are governed by these acts, यानी कि भारत में ये जो सात एक्ट्स हैं ये intellectual property rights को जो है गवर्न करते हैं, जिसमें copyright act है, Patent एक्ट है, ट्रेडमार्क है, डिज़ाइन है, जीआई वाला है 1999 का, बाकी डेट्स वगैरह आप लोग देख लीजिएगा। सो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इंडिया की IPR पॉलिसी, उसमें उसके प्रॉस देखेंगे, कॉन्स देखेंगे और वे फॉरवर्ड देखेंगे नई वाली IPR पॉलिसी के, नोवार्टिस वाला केस देखेंगे और इंडियन Patent एक्ट का जो है सेक्शन थ्री डी हम लोग देखेंगे। बाकी ये सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो वही रोज़ की लाइन सब्सक्राइब कर दो भैया, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, गुड नाइट।